मजबूरन कपड़े उतारने पड़ते हैं, ठीक है ना। और कस्टमर कई कपड़े जो है ना फाड़ देते हैं, ठीक है, ज़बरदस्ती से।
रजिया एक सेक्स वर्कर हैं, जिन्हें गुज़िश्ता साल जिस्म फरोशी के लिए दुबई स्मगल किया गया था। वो लाहौर के रेड लाइट एरिया से ताल्लुक़ रखती हैं। गुज़िश्ता साल वो जान बचाकर वापस Pakistan लौटी हैं।
कि वो गंदा काम करो मुंह के साथ, ठीक है, पीछे ये वो, जो लड़की ना कर देती हो तो उसे तो फिर मारते हैं, ठीक है ना, वो बहुत ਭੈੜਾ मारते हैं कि हम पैसे दे के लेकर आते हैं तो आगे से आप लोगों के नखरे नहीं खत्म होते।
ये Pakistan के सूबा पंजाब के दारुल हुकूमत लाहौर का वो इलाका है जिसे हीरा मंडी या शाही मोहल्ला कहा जाता है। एक वक्त था जब यहाँ रक्सो सुरूद की महाफिल मुनक्किद की जाती थी। तब शायद यहाँ हालात भी कुछ बेहतर हुआ करते थे। मुग़ल दौर में हीरा मंडी का इलाका एक अहम तवाइफ़ी सकाफत का मरकज़ हुआ करता था।
ये सबसे ज़्यादा तादाद जो हीरा मंडी में आई वो मुहाजरीन की है, मुहाजिर होके जो तवाइफ़ें आई हैं। ये वो तवाइफ़ें थीं जो हिंदुस्तान के देसी रियासतों में मुख्तलिफ़ रियासतों के महाराजों महाराबों महाराजों के दरबारों में काम करती थीं या उनकी ये कहते हैं कि वो रॉयल कोर्टिजन्स थीं।
ताहम बाद अंग्रेज़ दौर में फ़ौजियों की तफरीह के लिए भी इन गलियों में मौजूद कोठों और यहाँ पर मौजूद रकासाओं का सहारा लिया जाता रहा। जनरल ज़ियाउल हक के दौर में इसे हर किस्म के नाच गाने के लिए बंद कर दिया गया और यहीं से इस इलाके के ज़वाल का भी आगाज़ हो गया। पहले जो खवातीन नाच गाने के ज़रिए अपनी ज़िंदगी की गाड़ी धकेल रही थी, इस पाबंदी के बाद वो भी खुफिया तरीके से जिस्म फरोशी पर मजबूर हो गईं।
ज़िया के दौर में जहाँ इस्लामाइजेशन का प्रोसेस शुरू हुआ तो उसमें कई कवानीन को इस्लामी रंग में या इस तरह से बनाया गया। इनके काम के औकात जो थे पहले वो उनको महदूद किया गया। जब महदूद किया तो उनकी इनकम असर अंदाज़ हुई। जब इनकम पे असर हुआ तो बहुत सारे ख़ानदान जो वहाँ पे रक्स और डा दूसरा सिंगिंग का काम करते थे, ख़वातीन करती थी, लड़कियाँ करती थी, वो वहाँ से निकल गई और वो शहर के दीगर इलाकों में सेटल हो गई जाके कि उन्होंने जिस्म फरोशी का धंधे भी अपना लिए। और यूँ इस तरह से जो काम एक इलाके तक महदूद था, बहुत सारे लोग कहते हैं वो पहले एक इलाके तक महदूद था तो वो फैल के पूरे शहर में हो गया।
और फिर यहीं से सकाफती दौरों की शक्ल में ख़वातीन की दूसरे ममालिक में स्मगलिंग का भी आगाज़ हो गया, जो बाद में ट्रैफिकिंग में तब्दील हो गया।
मुख्तलिफ़ कल्चरल ट्रूपेज के जो मैनेजर्स थे उनका ये बन गए। वहाँ पे म्यूज़िक के इंस्ट्रूमेंट्स भी पड़े होते थे और साथ ही साथ वो ये बुकिंग भी करते थे। Pakistan के बारे में ये मशहूर हो गया कि यहाँ से बहुत ज़्यादा लोग बहुत जाते हैं और डांसर्स जाती हैं और वहाँ पे जाके वो जिस्म फरोशी के काम में या धंधे में लग जाती हैं। तो उस पर फिर कदगन लगाना लगना शुरू हो गई और ये अंडरग्राउंड काम होना शुरू हो गया। तब से लेकर अब तक ये काम फ्लरिश उसी तरह करता है, लेकिन ज़्यादातर अंडरग्राउंड है कि नाम किसी और पे जाते हैं लेकिन वहाँ पे परफॉर्म कुछ और होता है। सबसे ज़्यादा जो डेस्टिनेशन है वो पिछले कई सालों से वो यूएई है और उसके अलावा नाइट क्लब्स वहाँ के और यहाँ तक यूरोप तक ये जाती हैं।
सलमान एक प्रमोटर हैं। वो लड़कियों को बैरून मुल्क डांस क्लब या मसाज सेंटर्स में ग्रुप्स की शक्ल में भिजवाते हैं। वो ये ज़्यादातर लड़कियाँ खलीजी और जनूब एशियाई ममालिक में भिजवाते हैं।
अगर नहीं ना अपनी मर्जी से वो काम कर रही तो उसको तंग नहीं करते, उसको बंद एक कमरे में बंद कर देते, ठीक है। जितनी देर वो कॉन्ट्रैक्ट पूरा ना ना हमारा उनके साथ, प्रमोटरों के साथ बाहर का, वो फोन भी नहीं कर सकती किसी को। हमारी बात चलती होती है, उसको तंग कोई नहीं करता, खाना शाना टाइम से मिलता है। लड़की को कहते हैं ड्रेसिंग कर, वो कहती है मैंने नहीं करनी। इस पे भी जो ना मसला बन जाता है, फिर वो पेमेंट का मसला बन जाता है, क्योंकि पेमेंट उन्होंने दी होती है इंडियन ड्रेसिंग की, जिसमें पेट नज़र आना है, टांगे नज़र आनी है, तो वो डाल रही सलवार कमीज़, तो इस वजह से भी ना लड़की को बंद किया जाता है।
रजिया को भी चंद साल कबल सलमान ही ने दुबई स्मगल किया था और इसके बाद इन्हें डांस क्लब में ज़बरदस्ती जिस्म फरोशी पर लगा दिया गया। वो सात साल तक जबरी जिनसी मुशक्क़त का शिकार रहीं।
ਗਾਲਾਂ ਮੰਦਾ ਇਹ ਉਹ ਕਰਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ, ਕੁੜੀਆਂ ਨੂੰ ਮਾਰ ਕੁੱਟ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਕੰਮ ਕਰਵਾ, ਠੀਕ ਹੈ, ਇਹ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਉੱਥੇ ਕਰਦੇ ਆ, ਠੀਕ ਹੈ। ਮਜਬੂਰੀਅਤ ਦੀ ਖਾਤਰ ਫਿਰ ਸਹਿਣਾ ਪੈਂਦਾ ਹੈ।
तो फिर उनके दबाव में आके ना लड़की परेशान हो जाती है, कोई खुदकुशी भी कर लेती हैं, कोई अपने आप को मारती भी हैं, कोई कुछ पता नहीं क्या कुछ नहीं करती हैं मजबूरी में। तो जिनके होते हैं वो अपने आप फिर सोचती हैं कि यार पहले तो मेरे घर में कोई कमाने वाला नहीं है, तो उनको पूरा कौन करेगा, ऊपर से छोटा सा छोटे बच्चे छोड़ के आए हैं, उनको कौन देगा।
स्मगल की जाने वाली लड़कियाँ जैसे ही गैर मुल्की प्रमोटर के पास पहुँचती हैं, उनसे उनके पासपोर्ट और दीगर दस्तावेजात छीन कर कब्जे में ले लिए जाते हैं और जिस काम का कहकर उन्हें लाया जाता है उसकी बजाय उन्हें जिस्म फरोशी पर मजबूर किया जाता है।
कोई कहते हैं ऐसे करना है, कोई कहता है मैंने वैसे करना है। वैसे फिर ना करें तो फिर वो मारते डांट ज़बरदस्ती करते हैं हमारे साथ। भाई जिस्म पर मार लिया, मुंह पर मार लिया, बाल खींच लिए। एक बार भी मार खा लेना, सौ बार भी खा लेना, बात तो वही आ जाती है ना फिर।
ਉੱਥੇ ਜਦੋਂ ਕੁ- ਕੁੜੀ ਬਿਮਾਰ ਹੋ ਜਾਵੇ, ਠੀਕ ਹੈ, ਤੇ ਛੇਤੀ ਕਿਤੇ ਨਹੀਂ ਸੁਣਦੇ ਉਹ, ਕਿਉਂਕਿ ਸਾਡਾ ਪੱਕੇ ਵੀਜ਼ੇ ਤੇ ਹੈ ਨਹੀਂ ਨੇ। ਉਹ ਜਿਹੜੇ ਤਿੰਨ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦੇ ਵੀਜ਼ੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਲੱਗੇ ਹੁੰਦੇ ਨੇ ਬਸ, ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਕੁੜੀ ਨੂੰ ਬਾਹਰ ਹਸਪਤਾਲ 'ਚ ਨਹੀਂ ਲੈ ਕੇ ਜਾ ਸਕਦੇ। ਉਹ ਖੁਦ ਡਰਦੇ ਨੇ ਕਿ ਸਾਡੇ ਤੇ ਕੋਈ ਕੇਸ ਨਾ ਪੈ ਜਾਵੇ। ਬੜੇ ਝਿੜਕਾਂ ਇਹ ਉਹ ਕਰਦੇ ਨੇ ਬੜਾ। ਫਿਰ ਜ਼ਾਹਰ ਉਹ ਕੁੜੀ ਸੋਚਦੀ, ਰੋਂਦੀ ਵੀ, ਮੋਬਾਈਲ ਵੀ ਲੈ ਲੈਂਦੇ ਨੇ, ਨਾ ਉਹ ਘਰ ਦੱਸਣ ਜੋਗੀ ਨਾ ਬਾਹਰ ਕਿਤੇ ਦੱਸਣ ਜੋਗੀ। ਉਹ ਮੋਬਾਈਲ ਤੇ ਤਦੇ ਖੋਹ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਉਹ, ਤੇ ਕੋਈ ਘਰ ਵਾਲੇ ਨਾਲ ਰਾਬਤਾ ਨਹੀਂ ਹੋ ਸਕੇ, ਘਰ ਵਾਲਿਆਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਾ ਕਰ ਸਕੇ, ਕੋਈ ਦੱਸ ਨਾ ਸਕੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਘਰ ਵਾਲੇ ਫਿਰ ਸਾਨੂੰ ਤੰਗ ਕਰਨਗੇ ਇੱਥੇ।
माहिरीन के मुताबिक Pakistan में दो तरह की ख़वातीन को अंदरून मुल्क और बैरून मुल्क स्मगलिंग या ट्रैफिकिंग का निशाना बनाया जाता है। एक वो ख़वातीन जो इस हवाले से इन्फॉर्म्ड होती हैं, यानी उनको आगाही होती है और वो जानती हैं कि दूसरे मुल्क में किस मकसद के लिए जा रही हैं, जबकि दूसरी किस्म अनइन्फॉर्म्ड ख़वातीन की है जिन्हें इस हवाले से कुछ इल्म ही नहीं होता। ऐसी ख़वातीन मुख्तलिफ वजूहात की बिना पर पहले ट्रैफिकिंग और फिर जिनसी गुलामी का शिकार बन जाती हैं। गुलामी की इस शक्ल में बैरून मुल्क और अंदरून मुल्क ख़वातीन का इस्तेहसाल करके उनका फ़ायदा लिया जाता है।
तो फिर उनको ट्रैप करना बड़ा इजी हो जाता है। अक्सर उनके जो पासपोर्ट वगैरह हैं वो छीन लिए जाते हैं और उनको डराया धमकाया जाता है कि अगर आपने किसी को रिपोर्ट किया तो जो है वो पुलिस आपको जो है वो अरेस्ट कर लेगी। या सम टाइम ये भी होता है कि ख़वातीन ख़ुद शेम की वजह से कि जी अगर हमने जो है ये किसी के साथ किया और ये प्रोस्टिट्यूशन का अगर किसी को पता चला तो ख़वातीन ख़ुद भी जो है वो सम टाइम जो है उसी को जो है वो रिपोर्ट नहीं करती हैं और सम टाइम कंप्रोमाइज़ जो है वो करती हैं।
लड़कियों को वरगला के छोटे शहरों से, छोटे गांव से लाया जाता है और फिर उनको शहर के अंदर वो इस काम में पड़ जाती हैं। वल्नरेबिलिटी इस तरह आ जाती है कि ख़वातीन के पास दाद रसाई नहीं है। जहाँ पर ये उस इंडस्ट्री के साथ मुंसलिक हैं वहाँ पर बहुत वायलेशंस हो रही हैं और वहाँ पे बहुत एक्सप्लॉयटेशन है, abuse है और ज़ाहिर है ऑब्वियसली जो भी ये काम कर रहा है वो पैसे के लिए कर रहा है।
Pakistan में ह्यूमन ट्रैफिकिंग के हवाले से ट्रैफिकिंग एक्ट 2018 काफ़ी अहम है। ताहम कानून से नाआशनाई के बायस 2021 तक इस एक्ट के तहत पंजाब में कुल सात केस रजिस्टर किए गए थे, जिनमें से छह case trafficking for commercial sex के थे।
कि प्रोस्टिट्यूशन और वुमेन ट्रैफिकिंग के हवाले से हमारे मुल्क में दो कानून इस वक्त मौजूद हैं। एक को हम कहते हैं SOM, which is prevention of smuggling of migrants, That specifically deals with जब आपका कोई बंदा या औरत आपके बॉर्डर से, Pakistan के बॉर्डर से फॉर एग्जांपल बाहर निकलती है या आपका कोई माइग्रेंट जो यहाँ पे Pakistan में रह रहा है उसको धोखे से आप बाहर ले जाते हैं। And then there is another law which is called TIP, trafficking in persons, इसको हम टिप कहते हैं सादा ज़बान में। उसके अंदर भी ट्रैफिकिंग के ही इंडिकेटर्स हैं, मगर उसके अंदर ह्यूमन स्मगलिंग का एलिमेंट इन्वॉल्व नहीं होता।
तीन सौ इकहत्तर ए और तीन सौ इकहत्तर बी सेक्शन के तहत जो यहाँ पर Pakistan के अंदर प्रॉस्टिट्यूशन हो रही है फोर्स, उसके ख़िलाफ़ जो है वो हमारी पुलिस काफ़ी जो है वो एक्टिव है। चूँकि इसके ऊपर इंटरनेशनल बाइंडिंग भी है, एक इंटरनेशनल कोऑपरेशन भी है, क्योंकि ट्रैफिकिंग इन पर्सन चूँकि ग्लोबल इशू है, तो उसमें उनकी हेल्प भी और उसके रूल्स के मुताबिक भी हमने इस पर काफ़ी ज़्यादा वर्कशॉप्स कराई हैं अपने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे, ताकि हमारे इन्वेस्टिगेटिंग ऑफिसर्स को इसकी इन्वेस्टिगेशन और इस क्राइम से रिलेटेड सेंसिटिविटी का अंदाज़ा हो।
Pakistan में अंदरून मुल्क सेक्स ट्रैफिकिंग को पुलिस जबकि बैरून मुल्क ट्रैफिकिंग के केसेस को फेडरल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी देखती है।
कि जो भी ख़वातीन या बच्चों को इस तरह लेके जाएगा बाहर, उसके ख़िलाफ़ सज़ा का तयन किया गया। सेक्शन थ्री और फोर है जो उन पे लगेगा। तो जो ट्रैफिक होके गए होंगे या बच्चे ख़वातीन, तो उनको एज ए विक्टिम ट्रीट किया जाएगा। जब वो वापस आएंगे उनकी स्टेटमेंट पे जो एजेंट है उसके ख़िलाफ़ कार्रवाई होगी और उसकी जो सज़ा है कम से कम भी उसकी सज़ा दस साल है और ज़्यादा से ज़्यादा चौदह साल उसकी सज़ा है। हो जाते हैं उसको केस को, तो वो जो जुर्माना होता है, ख़वातीन होंगी या बच्चे जिन्होंने कंप्लेंट की होती, वो जुर्माना जो उनको दिया जाता है उनसे लेके।
Pakistan के एक समाजी इदारे सस्टेनेबल सोशल Development ऑर्गेनाइजेशन ने 2021 में ट्रैफिकिंग इन पर्सन एक्ट 2018 के हवाले से पुलिस, एफआईए और हुकूमती इदारों के साथ मिलकर पॉलिसी रिफॉर्म्स का आगाज़ किया।
Abuse चाहे ख़वातीन का हो, चाहे बच्चों का हो, चाहे किसी भी सेगमेंट ऑफ सोसाइटी के शख्स का हो, ये ह्यूमन राइट्स की वायलेशन है और शायद ये इतनी आ, वो सीरियस नौइयत का क्राइम है कि इस क्राइम के ऊपर पूरी दुनिया में बहुत ज़्यादा एक सीरियस नौइयत पे काम किया जाता है। बेसिकली तो ये एक इंसानियत है जो इंसानियत के साथ आप उसका खेल कर रहे हैं ना, बेसिकली कि उसको एक प्रोडक्ट बना के, कमोडिटी बना के आप उसको कभी डांस करने भेज जाते हैं, वहाँ पे वो सही काम नहीं करती, उसको उठा के किसी और abuse के लिए भेज जाते हैं, वहाँ पे वो सही काम नहीं करती, कहीं और भेज जाते हैं। तो इंसान की जो राइट टू लिबर्टी है या राइट टू वर्क है एक रिस्पेक्टेबल एनवायरनमेंट में, ये उसका बुनियादी हक है।
रजिया और उनके जैसी दीगर sex workers अब दोबारा कभी गैर कानूनी तौर पर बैरून मुल्क नहीं जाना चाहती। वो चाहती हैं कि वो मुल्क में रहकर पेशा वराना तरबियत सीख कर रोजगार से मुंसलिक हों। Afifa Nasar Ullah, D W news, Pakistan.
ਚੋਲਾ ਸੀਵੇ ਦਰਜ਼ੀ ਨਹੀਂ ਭੁੱਲਦਾ ਢੋਲੇ ਦੀ ਮਰਜ਼ੀ।